तो आज हम बात करने वाले हैं हिंदी class12 की bahadurkahani का सारांश। अपने शब्दों में आप लोग कैसे लिखेंगे, बोर्ड एग्ज़ाम में इसके अच्छे खासे नंबर दे दिए जाते हैं आपको, 10 से 15 नंबर आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो आप ये फ्री के नंबर, मैं बता दूँ, आप ये फ्री के नंबर मानो, क्योंकि मैं आपको कुछ इस तरीके से आज बताने वाला हूँ कि ये आपको फ्री के नंबर ही लगेंगे। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग आज स्टार्ट करते हैं। तो या bahadurkahani का सारांश। तो bahadurkahani का सारांश आज हम लोग अपने शब्दों में अपने शब्दों में लिखेंगे। तो उससे पहले अगर आपने हमारी वीडियो को अभी और भी यूपी बोर्ड से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो हमारे इस चैनल पर आपको लोगों को मिल जाएंगी, जिनसे आप यूपी बोर्ड में 100 में से 100% में से आप लोग 90% ला सकते हैं। तो दोस्तों जाके हमारी सभी वीडियो को देखिए और यूपी बोर्ड के प्रीवियस ईयर के जितने भी एग्ज़ाम्स हुए हैं सबकी एक एक वीडियो आपको हमारी इस चैनल पर मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो देखते हैं bahadurkahani. अमरकांत जी द्वारा अमरकांत जी द्वारा लिखित कहानी में आधुनिक भारत आधुनिक भारत के छोटी सी परिवार के परिवेश हैं। बहादुर बहादुर कौन था? नेपाल का एक बारह से तेरह वर्ष का बारह से तेरह वर्ष का एक लड़का है जो इस कहानी का नायक है। इस कहानी का नायक कौन है? एक बारह से तेरह वर्ष का एक लड़का है जिसका नाम बहादुर है, वही इस कहानी का नायक है। आगे क्या होता है? उसके पिता की युद्ध में मृत्यु हो चुकी थी। उसके पिता की क्या हो चुकी थी? युद्ध में मृत्यु हो चुकी थी। माँ की पिटाई से परेशान होकर वह घर से भागकर एक मध्य मध्यम वर्गीय परिवार में नौकरी कर लेता है। बहादुर परिश्रम से घर में काम करता था, जिसे जिससे गृह स्वामिनी निर्मला, नाम याद रखना दोस्तों, निर्मला बहुत खुश रहती थी। निर्मला ने उसका नाम बहादुर रखा। उसका नाम बहादुर किसने रखा? निर्मला ने। बहादुर देर रात तक काम करता और सुबह जल्दी उठकर काम में जुट जाता। वह वह इसी में खुश था, इसी में खुश था और हर समय हंसता रहता था। वह रात को सोते समय पहाड़ी भाषा में कोई गीत गुनगुनाता रहता था। हंसना हंसाना मानो उसकी आदत बन गई थी। किशोर, अब यहाँ पर आप लोग किशोर याद रखना एक नाम, किशोर निर्मला का उदंड बेटा था।
उसने अपने सारे काम बहादुर को सौंप दिए थे। यदि बहादुर से उसके काम में तनिक भी असावधानी होती तो उसकी पिटाई करता था। पीट कर बहादुर एक कोने में चुपचाप खड़ा हो जाता। कुछ देर बाद पूर्ववत काम करने लगता। एक दिन किशोर ने बहादुर को सुअर का बच्चा कह दिया। क्या कह दिया? सुअर का बच्चा। बहादुर इस गाली से सहन न कर सका। उसने अपने उसका काम करने से मना कर दिया। अब तो घर की स्थिति यह हो गई थी कि तनिक सी गलती होने पर भी किशोर और निर्मला उसे जमकर पीटते थे। मारपीट और गालियों मारपीट मारपीट और गालियों के कारण बहादुर बहादुर से गलतियां और भूलें अधिक होने लगी। एक रविवार को निर्मला के रिश्तेदार अपनी पत्नी और बच्चों के साथ में निर्मला के घर आए। अचानक उसने रिश्तेदार की पत्नी के नीचे फर्श पर चारपाई पर और कमरे के अंदर कुछ ढूंढने लगी। पूछने पर उसने बताया कि उसके ग्यारह रुपए खो गए हैं, जो उसने चारपाई पर ही निकाल कर रखे थे। इसके बाद घर के सभी लोग बहादुर पर संदेह करने लगे। बहादुर ने रुपए उठा लेने से इनकार कर दिया। सभी ने खूब पीटा और पुलिस में सुपुर्द करने की धमकी भी दी। धमकी भी दी, लेकिन सब सोच रहे थे कि पिटाई के डर से वह अपना अपराध स्वीकार कर लेगा, किंतु जब उसने रुपए लिए ही नहीं थे तो वह कैसे कहता कि उसने रुपए उठाए थे। उस दिन से बहादुर बहुत ही खिन्न रहने लगा। एक दिन दोपहर को अपना सभी सामान छोड़ छाड़ कर वह घर से चला गया। निर्मला के पति शाम को दफ्तर से लौटकर उन्हें पता चला कि बहादुर अपना सामान छोड़कर घर से चला गया है। निर्मला उसके पति और किशोर और उसकी ईमानदारी पर विश्वास हो गया। उसने सोचा कि रिश्तेदारों के रुपए भी उसने नहीं चुराए थे। तो दोस्तों, यह था आज का हमारा यह टॉपिक bahadurkahani का सारांश। तो यह आज समाप्त होता है और अगली वीडियो में और भी अच्छी तरीके से आपको हर सब्जेक्ट की वीडियो मिलेगी। तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक ठोक दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के देखते रहिए Sachin Lecturer।